Hello friends, welcome to my channel. So friend, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं Earthen pot पोइम जो कि O.N.V. Kurup के द्वारा लिखी गई है। सो, इसमें क्या कहा गया है इसके बारे में डिस्कस करते हैं, स्टार्ट करते हैं। Earthen pot is composed by a prominent Malayalam artist, poet, lyricist O.N.V. Kurup. यानी कि ये जो पोइम है Earthen pot, ये किसके द्वारा लिखी गई है? O.N.V. Kurup के द्वारा। इन दिस लिरिक, और इस लिरिक में क्या है, the creator discuss the relationship between the pots, their harmony, their connection with each other. यानी कि पॉट का, पॉट्स का मीन्स क्या होता है, मटके। तो यहाँ पर क्या बताया गया है कि जैसे कोई कुम्हार है, यानी कि जो मटके बनाता है, वो क्या करता है कि बहुत सारे मटके बनाता है और साथ साथ में रख देता है। तो जब मटके एक साथ रखे हुए होते हैं तो उनके बीच में क्या रिलेशनशिप होता है, उनकी कैसी हारमोनी होती है, उनके बीच में एक दूसरे के प्रति एक कनेक्शन जुड़ जाता है। एट द पॉइंट, और एक ऐसा समय, व्हेन पॉट्स वर सैड, जब पॉट्स जो मटके हैं वो दुखी हो जाते हैं, because their companion were bought by someone. इसमें क्या कहा गया है कि जब किसी एक मटके को खरीद लिया जाता है तब जो दूसरे पॉट्स होते हैं, दूसरे जो मटके होते हैं, वो दुखी हो जाते हैं कि ये हमसे अलग हो गया है। Likewise they, they are with the expectation that one day somebody would purchase them. इसके साथ ही उन्हें ये भी होता है कि एक ना एक दिन हमें भी कोई और ले जाएगा जिससे हम इनसे अलग हो जाएंगे। Alongside the life of earthen pot, earthen pot की लाइफ के अलावा the writer looks at the life of humans. यहाँ पर जो पोइट है वो क्या है कि जो ह्यूमन की लाइफ है उसके बारे में भी इसी तरीके से बताते हैं। Eagerly waiting for their salvation, desiring for God to reach the perfection. यानी कि जो ह्यूमंस होते हैं उनका भी क्या होता है कि इस संसार में जन्म होता है, सभी लोग आपस में मिलते जुलते हैं, एक दूसरे के प्रति उनके भी इमोशन, कनेक्शन, फीलिंग होती है। और धीरे धीरे क्या होता है कि एक टाइम के बाद किसी एक पर्सन की डेथ हो जाती है, तब हम दुखी हो जाते हैं। लेकिन यहाँ पर क्या कहा गया है कि एक ना एक दिन सभी को जाना होता है। जैसे कि जो कुम्हार है वो मटके बनाता है और, अ, कभी भी कोई भी मटका है जो वो खरीद लिया जाता है, ठीक है, तो हर एक मटके को एक दूसरे से अलग होना पड़ता है। इसी तरीके से जो ह्यूमंस हैं जो कि इस वर्ल्ड, इस संसार में आए हैं, वो भी एक ना एक दिन जाएंगे कहाँ पर, भगवान के पास। तो जिस तरीके से जो मटके हैं वो वेट करते हैं कि हमें भी एक दिन कोई लेकर चला जाएगा, तो इसी तरीके से यहाँ पर जो पोइट है वो क्या कहते हैं कि जो ह्यूमंस है वो भी eagerly waiting for their salvation, desiring for God, कि वो भी वेट करते हैं भगवान से मिलने का। Each pot has a useful function, हर एक जो पॉट है उसका अपना एक यूजफुल फंक्शन होता है। It makes the water store pure and unpolluted. तो यहाँ पर क्या बताया गया है कि जो मटके होते हैं वो क्या है कि पानी को स्टोर करके रखते हैं, पानी है जो वो प्योर रहता है और अनपोल्यूटेड यानी कि प्रदूषित नहीं होता है।
So each human has a role and function which is to be appreciate कि इसी तरीके से हर एक जो ह्यूमन होता है उसमें भी बहुत सारी अच्छाइयाँ होती हैं, कुछ बुराइयाँ भी होती हैं, लेकिन हर एक का, हर एक जो ह्यूमन है, हर एक जो इंसान है उसका अपना रोल है, उसके अपने फंक्शन है जिसे अप्रिशिएट किया जाना चाहिए। तो ये इस पोइम में बताया गया है। इसके अलावा अगर आप कुछ लिखना चाहते हो थीम से रिलेटेड तो आप ये वाली जो सामने लाइन्स हैं ये हम पढ़ लेते हैं, आप इसे लिख सकते हो। In addition to exploring the theme of lack of identity, यानी कि इसकी थीम क्या है, lack of identity, Kurup also examine the theme of unknown destiny. इसके साथ ही उन्होंने क्या कहा है कि एक अननोन डेस्टिनी भी है। अननोन डेस्टिनी कैसे हो जाएगी कि कभी भी कोई भी हमें लेकर जा सकता है, किसी को नहीं पता है कि कौन सा मटका कौन सा पर्सन खरीद कर लेकर जाएगा। Throughout the poem Kurup illustrate indistinguished earthen pot that are at the mercy of those customer who choose to buy them. तो यहाँ पर क्या बताया गया है कि ये जो Earthen pot है इनके ऊपर यानी कि पता नहीं कौन सा कस्टमर आएगा जो इन्हें चूज़ कर कर खरीद कर ले जाएगा। The earthen pot discuss question and discuss their destiny. और जो Earthen pot होते हैं, ये जो पॉट्स हैं, मटके हैं, यही क्या है, एक दूसरे से क्वेश्चन पूछते हैं और ये डिस्कस करते हैं अपनी डेस्टिनी का, अपने भाग्य का। As they were ponder what tomorrow will bring, कि कल किसका टाइम आएगा। यानी कि अगर आज एक पर्सन कोई मटके को खरीद कर ले जाता है तो सभी मटके दुखी हो जाते हैं कि ये जो पॉट है वो हमसे अलग हो गया है। इसके बाद ये क्वेश्चन करते हैं कि कल किसकी बारी आएगी, कल किसको लेकर जाएँगे। Kurup's portrait hundred of earthen pots waiting for an unknown buyer to select them. कि ये जो पॉट्स होते हैं ये वेट करते हैं कि कौन सा अननोन बायर आएगा जो इन्हें सेलेक्ट कर कर ले जाएगा। He mentions that even the maker do not know who will buy each pot. यहाँ तक कि जो, अ, पॉट्स बनाता है उसे भी नहीं पता कि कौन उस मटके का असली मालिक होगा, यानी कि कौन आएगा और किस मटके को चूज़ कर कर ले जाएगा, तो ये मेकर को भी नहीं पता होता है। After an unknown buyer select their desired earthen pot, क्योंकि जो भी अननोन बायर आएगा वो यहाँ पर Earthen pot को उठाएगा, उसे यानी कि होता है ना कि हाथ से, अ, मार के देखते हैं हम, उसके बाद सुनते हैं मटके की कौन सा सही है, तो इस तरीके से वो अपना डिज़ायर्ड जो Earthen pot है उसे खरीदेगा। The other pots on the shelf collectively mourn the loss of their chosen pot. और जो दूसरे पॉट्स होते हैं वो सभी क्या है कि दुख मनाते हैं। मॉर्न का मीन्स होता है दुखी हो जाना, दुख मनाना, कब, जब एक पॉट उनसे अलग हो जाता है। The poem and with, uh, the, uh, एक second, The poem end with the poets questioning their destiny by asking. अब पोइम की एंडिंग कैसे होती है कि जो पोट्स होते हैं वो क्वेश्चन पूछते हैं अपनी डेस्टिनी, अपने भाग्य का। When does our turn come, come to depart and when it comes, कि हमारी बारी कब आएगी अलग होने की। एंड व्हेन इट्स कम, और जब ये आएगा, who would be the first to leave, तो हम में से सबसे पहले कौन जाएगा। The theme of unknown destiny relate to the other issue present throughout the poem. इसके साथ ही ये थीम है अननोन डेस्टिनी की, जो कि रिलेट की गई है दूसरे कुछ इश्यूज के साथ। The pots are not in control of their life. और ये क्या इशू है कि कोई भी जो पॉट है, कोई भी मटका है, उसका अपनी लाइफ के ऊपर कोई भी कंट्रोल नहीं है। And are at the mercy of the customer. वो किसके ऊपर डिपेंड करता है? सिर्फ और सिर्फ कस्टमर की मर्सी पर, यानी कि कस्टमर की चॉइस पर, उसकी दया पर। Unable to determine their own destiny, यानी कि ये जो पॉट्स हैं ये अनएबल यानी कि योग्य नहीं है कि वो डिटरमाइन कर सके अपने भाग्य को। They passively sit on the shelf, कि वो सिर्फ शेल्फ पर बैठे हुए हैं, यानी कि मटके रखने के लिए जगह बना रखी है, सिर्फ वहाँ पर उन्हें रखा हुआ है। एंड होप, और उम्मीद करते हैं, दे आर सिलेक्टेड, कि वो सिलेक्ट हो जाएंगे। This lack of control parallel the theme of, और यही जो थी, अ, है लैक ऑफ कंट्रोल, ये किसके साथ, अ, किसके साथ पैरेलल करती है? Subordination, worthlessness and lack of identity, यानी कि ये जो वर्ड्स हैं इसके साथ ही जो लैक ऑफ कंट्रोल है ये भी पैरेलल थीम है। सो होपफुली आपको ये जो पॉइंट में समझ में आ गई होगी। मेन इसमें बस यही बताया गया है कि किस तरीके से एक कुम्हार, एक मटका बनाने वाला बहुत सारे मटके बनाता है जो कि आपस में साथ-साथ में रखे हुए होते हैं और एक पर्सन आता है और उन्हें खरीद कर चला जाता है। जब एक पर्सन एक मटके को खरीद कर चला जाता है तो जो बाकी मटके होते हैं वो थोड़ा दुख बनाते हैं कि वो जो मटका है वो उनसे अलग होकर चला गया। इसके साथ ही वो क्वेश्चन पूछते हैं कि हमारी बारी कब आएगी और हमें कौन खरीद कर जाएगा। तो यहाँ पर इसका जो कंपैरिजन है, इसका जो मेटाफर है वो किसके साथ किया गया है? ह्यूमन लाइफ के साथ, कि लाइफ है जो इस संसार में बहुत सारे लोग हैं जो उनका जन्म होता है लेकिन एक ना एक दिन उन्हें भी जाना पड़ता है। जब एक पर्सन चला जाता है तो बाकी के जो लोग होते हैं वो दुख बनाते हैं, लेकिन वो इस रियलिटी से भी अवगत होते हैं, उन्हें भी इस बात को के बारे में पता होता है कि एक दिन उनकी बारी भी आएगी और उन्हें भी इस संसार को छोड़कर जाना पड़ेगा। <clears throat> तो यही इस पोइम की थीम है, समरी है। होपफुली आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। कोई भी अगर डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, आपका डाउट दूर कर दिया जाएगा। इसके साथ ही अगर आप मुझसे कांटेक्ट करना चाहते हो किसी भी टॉपिक पर तो आप मुझे टेलीग्राम चैनल Nyi Shuruwat से कांटेक्ट कर सकते हो। सो आप उससे भी ज्वाइन कर लेना। Thank you friends for watching my video. Thank you.